Welcome to pure cooking. चलिए आज बना लेंगे Chicken Ka Salan, वो भी pressure cooker में। अगर आपके Chicken के सालन में प्याज अलग से नज़र आती है और गलती नहीं है तो ये रेसिपी आपके लिए है। एंड तक ज़रूर देखिए। देखिए कितना मज़ेदार और मसालेदार सालन बनकर तैयार हुआ है। बिल्कुल घर के मसालों से 10 से 15 मिनट में आप ये सालन बना के तैयार कर सकते हैं pressure cooker में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने pressure cooker में हाफ कप Oil गरम किया है। इसमें दो मीडियम साइज़ की Onion ऐड कर दी है। अब हमने Onion को हल्का सा गुलाबी होने तक फ्राई करना है। Onion का कलर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बस हम इसको हिलाते हुए हाई फ्लेम पर इतना ही पकाएंगे कि इसका कलर जो है वो हल्का सा गुलाबी हो जाए। तो ये देखिए दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसको भून लिया था। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी और अब हमने इसको प्रेशर कुक करना है। इस तरीके से अगर आप Chicken में प्याज डाल के बनाते हैं तो वो बिल्कुल Chicken में नज़र नहीं आती है। तो ये देखिए जैसे ही तीन से दो से तीन विजिल हो जाएंगे, स्टोव की फ्लेम बंद करके हमने इसका प्रेशर रिलीज़ होने तक वेट करना है और जैसे ही प्रेशर रिलीज़ होगा हम इसे खोल के अच्छे से भून लेंगे। प्याज बिल्कुल अच्छे से भुन गई है तो इसमें ऐड करेंगे Ginger garlic paste और इसको भी बहुत अच्छे से इस तरह से भून लेंगे। ये देखिए Ginger garlic paste को भी मैंने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे Chicken आधा किलो और ये बोन वाला Chicken है और हमने इसको अच्छे से भूनना है इसका कलर चेंज होने तक। साथ में हम इसमें सूखे मसाले भी ऐड कर देंगे। तो हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है, टेस्ट के हिसाब से नमक और साथ साथ में हम Chicken को भूनते जाएंगे। देखिए Chicken हमने अच्छे से भून लिया है। दो से तीन मिनट में ही आप देखेंगे कि Chicken का कलर जो है वो इस तरह से वाइट हो जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे red chilli powder two teaspoon भर के और इसको अच्छे से भून लेंगे। साथ में ऐड करेंगे धनिया पाउडर वन टीस्पून। आप चाहें तो डालें धनिया पाउडर, वरना स्किप कर सकते हैं। और सारे मसालों को एक बार अच्छे से Chicken में मिक्स कर देंगे इस तरह से। अब पानी ऐड करेंगे। तो आपको Chicken में जितनी ग्रेवी चाहिए उससे थोड़ा सा पानी आप ज़्यादा डालिए। तो यहाँ पर मैं डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ, तो आधा कप पकने में लग जाएगा और एक कप बाद में रह जाएगा इसमें। तो अब हम इसको प्रेशर कुक करेंगे बस दो विजिल होने तक। और फिर जैसे ही दो विजिल हो जाएंगे स्टोव की फ्लेम बंद करके प्रेशर रिलीज़ होने के बाद में इसको खोल देंगे, क्योंकि Chicken है तो ये बहुत जल्दी गल जाता है। तो बस दो विजिल इसके लिए काफ़ी है। ये देखिए अब मैंने स्टोव की फ्लेम फिर से ऑन कर ली है और फिर से प्याज को अच्छे से भून लिया है। अब ये सालन ड्राई होने लगा है तो स्टोव की फ्लेम लो कर देंगे। इसमें तीन चार हरी मिर्ची को कट करके ऐड करेंगे, Garam masala powder ऐड करेंगे हैदराबादी और कटा हुआ खूब सारा कोथमीर ऐड करेंगे। ये देखिए अब Oil भी रिलीज़ हो गया और ये देखिए मसाला बिल्कुल हमारा बनकर तैयार है। कितना गाढ़ा दिख रहा है ये सालन। ये देखिए ये है इसका फाइनल लुक। बहुत ही कम मसालों से हमने इसको बनाया हुआ है और ये देखिए बहुत ही कम टाइम में ये सालन बनकर तैयार हो जाता है। बिल्कुल प्याज इसमें आपको नज़र नहीं आएगी। और ये सालन आप सर्व कर सकते हैं रोटी और राइस दोनों के साथ में।
तो अगर आपको बिल्कुल अर्जेंट में Chicken Ka Salan बनाना है और प्याज फ्राई करके उसको पेस्ट बनाने का टाइम नहीं है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। इस तरह से आप Chicken Ka Salan बनाएंगे तो उसमें प्याज इस तरह से बिल्कुल नज़र नहीं आएगी और सालन भी गाढ़ा गाढ़ा मसालेदार लगेगा। ये देखिए, कोई हमने इसमें एक्स्ट्रा मसाले नहीं डाले हैं, बिल्कुल घर के बेसिक मसालों से ये करी बनकर तैयार हुई है। क्योंकि हमने इसको Chicken को भून भून के बनाया है तो इसलिए बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो ये देखिए इसका कितना खूबसूरत सा खुश रंग सा कलर आया है और मसाला भी कितना अच्छा लग रहा है। तो ये बेसिक सी Chicken के सालन की रेसिपी pressure cooker में अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिए, वीडियो को शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको Chicken की रेसिपी अच्छी लगेगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching. और ऐसे ही डेली कुकिंग रेसिपीज़ में आप कौन सी रेसिपीज़ मेरे चैनल पे देखना चाहते हैं या फिर स्पेशल रेसिपीज़ आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह ज़रूर शेयर करूँगी।